हेलो बच्चों, आज हम लोग मराठी सुलभ भारती इयत्ता चौथी का लेसन नंबर 27 धाडसी झुगी इसको स्टडी करेंगे। धाडसी यानी बहुत बहादुर और झुगी इस लड़की का नाम है जो बहुत बहादुर है। ये पिक्चर में हमको दिख रहा है ये झुगी आग लेकर ये फॉक्स के सामने कैसे आ गई है। तो चलो रीड करते हैं इस लेसन में। ऐका व वाचा, सुनो और रीड करो। तो क्या हुआ था? झुगी नऊ नऊ दहा वर्षांची मुलगी। झुगी ये एक नौ दस साल की लड़की थी। ती आणि तिचे आई बाबा शेतातील झोपडीत राहत। वो और उसके माँ बाप शेत यानी खेत, खेत में एक झोपड़ी में रहते थे। तिचे आई बाबा शेतात काम करत। उसके माँ बाप खेत में काम करते थे। सायंकाळ झाली। सायंकाळ यानी शाम, शाम हो गई। झुगी अभ्यास करत बसली होती। झुगी क्या कर रही थी? पढ़ाई कर रही थी, अभ्यास पढ़ाई करते बैठी थी। झोपडी बाहेर कोकरू बांधले होते। झोपड़ी के बाहर कोकरू यानी बकरी का बच्चा बांधा हुआ था। झोपडीत येऊन आईने चुलीवर भात शिजायला ठेवला। झोपड़ी में आकर माँ ने चुलीवर, चूल्हे के ऊपर भात यानी चावल शिजायला ठेवला यानी गरम करने के लिए रख दिया। झुगीला भाताकडे लक्ष ठेवायला सांगितले। माँ ने फिर झुगी को क्या कहा? भात की तरफ यानी चावल की तरफ लक्ष ठेवायला, ध्यान रखने के लिए सांगितले, कहा। आणि विहिरीवर पाणी आणायला गेली। ये कहकर माँ कहाँ चले गई? विहिरीवर यानी कुएँ के ऊपर पानी लाने के लिए चले गई। तो फिर क्या हुआ उसके बाद? तेवढ्यात कोकराचा बे बे ओरडण्याचा आवाज आला। तेवढ्यात यानी इतने में कोकराचा, वो जो बकरी का बच्चा था, उसका बे बे करके ओरडण्याचा, चिल्लाने की आवाज़ आई। तशी झुगी धावतच झोपडी बाहेर आली। तो झुगी फौरन भागते हुए, धावतच भागते हुए झोपड़ी के बाहर आई। तिला एक लांडगा दिसला। तो उसको वहाँ पर एक क्या दिखा? फॉक्स, एक लोमड़ी दिखी। ये गांव में के इलाके में जहाँ खेत होते हैं वहाँ ये ऐसे जानवर सब आ जाते हैं बकरी वकरी खाने के लिए। तो कोकराकडे येत होता। तो वो जो फॉक्स था वो उस बकरी के बच्चे के तरफ आ रहा था। झुगी घाबरली। झुगी डर गई, छोटी बच्ची तो थी वो।
क्षणभर विचार केला, लेकिन बहुत बहादुर थी। जैसे लेसन का नाम है Dhadsi Jhugi, तो छोटी थी लेकिन बहुत बहादुर थी, तो डरी नहीं। डरने के बाद उसने अपने आप को संभाल लिया और क्षणभर विचार केला, कुछ थोड़ी देर के लिए उसने सोचा कि अब क्या करना चाहिए। ती झटकन झोपडीत गेली। वो झटकन फौरन झोपड़ी में गई। चुलीतील जळते लाकूड घेऊन बाहेर आली। तो माँ ने जो आग जलाई थी उसमें से एक जलती हुई लकड़ी लेकर वो बाहेर आई। लांडगा कोकरावर झडप घालणार इतक्यात झुगीने जळते लाकूड लांडग्याच्या दिशेने फेकले। तो वो फॉक्स लोमड़ी उस बकरी के बच्चे पर झड़प घालणार यानी हमला करने वाला ही था कि इतक्यात इतने में झुगी ने वो जलती हुई लकड़ी वो लांडगे के दिशे में यानी वो फॉक्स के डायरेक्शन में फेंकी। आगीला पाहून लांडगा घाबरला। तो आग को देखकर वो फॉक्स डर गया, घाबरला डर गया। तो पळाला, वो भाग गया। कोकराचा जीव वाचला। तो वो बकरी के बच्चे की जान बच गई। पळा पळा लांडगा पळा, झुगी जोर जोरात ओरडू लागली। तो अब झुगी ने बहुत जोर जोर में चिल्लाने लगी, जोर में चिल्लाने लगी, भागो भागो लोमड़ी आ गई है भागो। तो अब उसकी आवाज़ उसके माँ बाप ने सुन लिया। तिच्या आवाजाने शेतात काम करणारे बाबा धावत आले। उसकी आवाज़ सुनकर खेत में काम कर रहे थे बाबा, वो धावत आले, भाग कर आए। आई ही आली, उसकी मम्मी भी आ गई। झुगीने त्यांना घडलेला प्रसंग सांगितला। झुगी ने उनको घडलेला प्रसंग यानी जो हुआ वो किस्सा, प्रसंग इंसिडेंट सांगितला, उनको बताया। आईने तिला जवळ घेतले। माँ ने उसको अपने करीब कर लिया। बाबांनी तिच्या डोक्यावरून हात फिरवला और पिताजी ने उसके सर पे हाथ फिराया। यानी इतनी छोटी सी बच्ची ने इतना बड़ा बहादुरी का काम किया, उनको बहुत ही अच्छा लगा। झुगीच्या धाडसाची बातमी गावात पसरली। तो झुगी के इस बहादुरी की बातमी न्यूज़ पूरे गांव में फैल गई, पसरली फैल गई। गावच्या सरपंचांनी तिची पाठ थोपटली। गांव के सरपंच जो थे, मुखिया जो थे, उन्होंने भी उसकी पीठ थपथपाई, पाठ थोपटली, शाबाशी दी। शाळेतील शिक्षकांनी, मुख्याध्यापकांनी तिच्या धाडसाचे कौतुक केले। स्कूल में भी सबको मालूम पड़ गया, तो स्कूल के टीचर्स, शिक्षक टीचर्स और मुख्याध्यापक प्रिंसिपल, इन्होंने भी तिच्या धाडसाचे कौतुक केले, उसके बहादुरी के बहुत उन्होंने भी तारीफ की। कौतुक करना, अप्रिशिएट करना, सराहना, तारीफ करना, तो सबने झुगी की तारीफ की। तो ये छोटा सा लेसन था बच्चों, इसको अच्छे से आप लोग रीड कर लो, समझ लो। इसके क्वेश्चन आंसर्स हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। जब तक के लिए बाय बाय।